नमस्कार, chanakya ias academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम समाचार पत्रों में प्रकाशित उन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी हैं। इस क्रम में वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है, क्या आप मानते हैं कि कोरोना महामारी के इस समय यह आवश्यक है कि मानसिक स्वास्थ्य संबंधी बेहतर नीति एवं उपाय अपनाए जाने चाहिए? और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है यह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय को लिया गया है, जिसमें से जो पहला संपादकीय है जिसका शीर्षक है vanquishing viruses, इसको लिया गया है हिंदू न्यूज़पेपर से। दूसरा Mind The Gap, इसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से। और जो तीसरा एडिटोरियल है जिसका शीर्षक है the war against air pollution, इसे लिया गया है हिंदुस्तान टाइम्स से। तो यह जो संपादकीय है, इन संपादकीय पर हम विस्तार पूर्वक नजर डालेंगे, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कल के पूछे गए प्रश्न का जवाब। कल जो प्रश्न आपसे पूछा गया था, प्रश्न है कि निम्न करों पर विचार करें। पहला विक्रय कर, दूसरा मूल्यवर्धन कर, तीसरा सेवा कर, चौथा वस्तु सेवा कर। उपर्युक्त में से अप्रत्यक्ष कर है। तो यह sale tax, value added tax, service tax and goods and services tax, ये चारों के चारों इनडायरेक्ट टैक्स हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, सभी चारों। चलिए अब हम देखते हैं आज का पहला एडिटोरियल विस्तार के साथ। जो पहला एडिटोरियल है इसका शीर्षक है vanquishing viruses on Nobel Prize for medicine. इसका आधार क्या है? इसका आधार है 2020 का चिकित्सा नोबेल पुरस्कार। यह पुरस्कार जो दिया गया है वह हेपेटाइटिस सी विषाणु या वायरस की खोज के लिए, और यह खोज किन्होंने की? यह खोज की चिकित्सा वैज्ञानिकों ने, जो है Harvey J Alter, Michael Houghton और चार्ल्स राइस। अब यह कि 1960 के दशक तक हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस बी की खोज हो चुकी थी। अगर हम हेपेटाइटिस ए की बात करें तो हेपेटाइटिस ए इस वायरस के कारण लीवर से संबंधित बीमारी होती है और यह फैलता है संदूषित या कंटेमिनेटेड भोजन और पानी से। वहीं अगर हम हेपेटाइटिस बी की बात करें तो हेपेटाइटिस बी के कारण चिंताजनक रूप से लीवर प्रभावित होता है और सिरोसिस और लीवर कैंसर जैसी गंभीर बीमारियां होती है। हेपेटाइटिस बी की खोज की थी चिकित्सा वैज्ञानिक ब्रॉस ब्लमबर्ग ने, और इसी खोज के कारण 1976 ईस्वी में ब्रॉस ब्लमबर्ग को नोबेल पुरस्कार दिया गया था।
अब हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस बी की खोज के बाद भी लीवर संबंधी जो बीमारियां हैं उन बीमारियों से लाखों लोगों की मौत वैश्विक स्तर पर हो रही थी। तब हेपेटाइटिस बी के मरीजों का अध्ययन प्रारंभ हुआ और यह जो अध्ययन हुआ, यह अध्ययन अलग-अलग स्तरों पर इन तीन चिकित्सा वैज्ञानिकों ने किया, मतलब Harvey J Alter, Michael Houghton और चार्ल्स राइस ने। तो देखिए इन्होंने जो अध्ययन किया वो अध्ययन है क्या। हार्वे जे ऑल्टर ने 1970 के दशक में अपने सहयोगियों के साथ हेपेटाइटिस सी वायरस के लक्षणों को उन्होंने परिभाषित किया। वहीं माइकल हफ्टन ने 1982 ईस्वी में वायरस से जीन को अलग कर उसका विश्लेषण किया और फिर इस वायरस को एक पहचान दी। और फिर चार्ल्स राइस ने उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में यह साबित किया कि यह जो क्रोनिक हेपेटाइटिस होता है उसका कारण है हेपेटाइटिस सी वायरस। तो उपर्युक्त तीनों चिकित्सा वैज्ञानिकों की जो खोज है वह काफी उल्लेखनीय है और इसी उल्लेखनीय खोज के कारण उनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नोबेल पुरस्कार में इनके नामों की घोषणा के साथ जो बयान आया, उस बयान में यह बात कही गई कि इन तीनों चिकित्सा वैज्ञानिकों ने हेपेटाइटिस सी वायरस को विशेष रूप से विशेष नैदानिक इकाई के रूप में सामने लाया, मतलब एक अलग क्लिनिकल एंटिटी के रूप में उसे सामने आया। और यह जो हेपेटाइटिस सी वायरस है उसका कारण है फ्लेवी वायरस परिवार का आरएनए वायरस, जिसे हेपेटाइटिस सी वायरस के रूप में जाना जाता है। अब अगर हम डब्ल्यू एच ओ मतलब विश्व स्वास्थ्य संगठन के वैश्विक हेपेटाइटिस रिपोर्ट पर एक नजर डालें तो हम यह देखते हैं कि 2015 ईस्वी में हेपेटाइटिस बी वायरस और हेपेटाइटिस सी वायरस के कारण होने वाले मौतों की संख्या है 1.34 मिलियन और 1990 के तुलना में यह तिरसठ प्रतिशत मतलब 63% ज्यादा है, जिसका मुख्य कारण है हेपेटाइटिस सी वायरस। भारत सरकार ने हेपेटाइटिस सी को पूर्ण रूप से समाप्त करने के लिए 2030 का लक्ष्य रखा है और 2018 ईस्वी से ही राष्ट्रीय स्तर पर इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए व्यापक अभियान की शुरुआत हो गई है। यहां यह उल्लेखनीय है कि हेपेटाइटिस सी वायरस के विरुद्ध प्रभावी दवा की खोज हो चुकी है, जिस कारण इस वायरस से जो संक्रमित होने की गति है वह काफी धीमी हो गई है। लेकिन अभी तक इस वायरस के विरुद्ध टीका उपलब्ध नहीं है, जिसका कारण है इस विषाणु की प्रकृति। मतलब ये यह जो विषाणु है इसकी प्रकृति हमेशा बदलती रहती है, जैसे कोरोना वायरस की प्रकृति है।
कुल मिलाकर संपादकीय में यह बात कही गई है कि इसमें कोई दो राय नहीं कि बीमारियों पर इंसान ने पूरी तरह से तो नहीं, लेकिन काफी हद तक काबू जरूर पा लिया है और बिना चिकित्सा विज्ञानियों के अथक परिश्रम और धैर्य के यह संभव नहीं हो पाता। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, और दूसरे संपादकीय का शीर्षक है Mind The Gap, जिसका आधार है my hope portal. My hope portal को जानने से पहले एक नजर डालते हैं डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जारी एक आंकड़ों पर। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार वैश्विक स्तर पर अवसादग्रस्त लोगों की संख्या है 300 मिलियन और डब्ल्यू एच ओ के अनुसार कोविड नाइनटीन महामारी के कारण 93% मानसिक स्वास्थ्य सेवाएं प्रभावित हुई हैं। वहीं कोविड नाइनटीन महामारी के कारण मानसिक स्वास्थ्य संबंधी मुद्दे भी काफी बढ़े हैं। ये मुद्दे कैसे हो सकते हैं? तो संक्षेप में ये मुद्दे हो सकते हैं जैसे व्यक्ति का रोजगार का खोना, और रोजगार के खोने से व्यक्ति अवसादग्रस्त हो सकता है, जनसंख्या के एक भाग का मूलभूत आवश्यकता से वंचित होना, घरेलू हिंसा में वृद्धि होना, तो ये कारक हो सकते हैं मानसिक स्वास्थ्य संबंधी मुद्दों को बढ़ाने के। वहीं यह बात भी कही जा रही है कि कोविड नाइनटीन ने कहीं ना कहीं मुख्य धारा में मानसिक स्वास्थ्य संबंधी मुद्दों को शामिल किया है और लॉकडाउन की अवधि में लोगों में मानसिक स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता बढ़ी है। अब हम बात करते हैं माई होप पोर्टल की। तो अभी जो हमने ये आंकड़े देखे और मानसिक स्वास्थ्य संबंधी बढ़ते हुए जो मुद्दों को देखा है, तो इसको देखते हुए mental health foundation of India, जो कि एक रजिस्टर्ड नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, 10 अक्टूबर को माई होप पोर्टल लॉन्च करेगी। 10 अक्टूबर वह तिथि है जिस दिन वैश्विक स्तर पर मानसिक स्वास्थ्य दिवस का आयोजन किया जाता है। वहीं अगर हम माई होप पोर्टल की बात करें तो इसमें एम्स के डॉक्टर सहित अन्य डॉक्टरों के द्वारा मानसिक स्वास्थ्य संबंधी सलाह दी जाएगी। उसके अलावा सही खान पान, योग आदि जो तनाव संबंधी विसंगतियों या डिसऑर्डर को दूर करने के महत्वपूर्ण कारक होते हैं, को इस पोर्टल के द्वारा, जो पोर्टल है उसके द्वारा प्रचारित और प्रसारित किया जाएगा। मानसिक स्वास्थ्य की बेहतरी के लिए शुरू की गई यह पहल काफी प्रशंसनीय है, परंतु मानसिक स्वास्थ्य के संदर्भ में व्यापक दृष्टिकोण के निर्माण की जो जिम्मेदारी सरकार के ऊपर है, सरकार को अभी और कार्य करने की आवश्यकता है। क्यों ऐसा? इसलिए क्योंकि अभी भी मानसिक स्वास्थ्य का मुद्दा समाज के लिए सकारात्मक नहीं है। अभी भी समाज में मानसिक रूप से बीमार व्यक्तियों को सही नजरिए से नहीं देखा जाता है। वहीं सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य संबंधी जिस व्यापक नीति का निर्माण किया है उसके उचित क्रियान्वयन की अपेक्षा है। यह व्यापक नीति है क्या? यह व्यापक नीति है मेंटल हेल्थ केयर एक्ट 2017, जिसमें मानसिक बीमारी से संबंधित मिथक और उससे संबंधित हीन भावना को दूर करने की बात की गई है। वहीं अगर हम नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो के आंकड़ों की बात करें तो 2019 में आत्महत्या से जो लोगों की मौत हुई थी वह संख्या है 1.39 लाख, जो 2018 की तुलना में 3% ज्यादा है। वहीं कुल आत्महत्या में से 67% जो आत्महत्या करने वाले लोग हैं वो 18 से 45 आयु वर्ग के बीच में हैं। वहीं आत्महत्या करने वाले युवाओं में से 7% युवाओं के आत्महत्या करने का कारण मानसिक बीमारी है। वहीं अगर बजटीय आवंटन की हम बात करें तो नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम के अंतर्गत चालू वित्तीय वर्ष मतलब 2020-21 में 40 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। ठीक इतनी ही राशि का आवंटन पिछले वित्त वर्ष यानी कि 2019-20 में किया गया था, परंतु जो संशोधित अनुमान है उसके अनुसार सरकार का वास्तविक आवंटन कितना है, वह है 5 करोड़ रुपए। तो आवश्यकता इस बात की है कि सरकार मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम में निवेश की जो राशि है उसमें वृद्धि करे। वर्तमान में अगर हम स्वास्थ्य बजट की बात करें तो यह है जीडीपी का 2% और उसमें मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम में अगर आवंटन की बात करें तो वह है 0.1%, जो बांग्लादेश के 0.44% से काफी कम है। तो अगर सरकार मेंटल हेल्थ केयर एक्ट 2017 के लक्ष्यों को प्राप्त करना चाहती है और अगर सरकार मानसिक स्वास्थ्य संबंधी जागरूकता में वृद्धि करना चाहती है तो सरकार मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम को अपनी प्राथमिकता सूची में शामिल करे। तो अभी तक हमने दो संपादकीय पर विस्तार पूर्वक नजर डाली है। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर। जो हमारा तीसरा संपादकीय है उसका शीर्षक है the war against air pollution, जिसका आधार है दिल्ली सरकार का युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध अभियान।
दिल्ली की अगर हम बात करें तो वर्तमान में वायु प्रदूषण में वृद्धि के संकेत मिलने प्रारंभ हो गए हैं। जैसे वायु की गति धीमी हो गई है और सुबह अगर हम देखें तो ठंड का प्रवेश हो चुका है। ठंड के प्रवेश होने से जो वायु है वह उस वह भारी हो जाता है और भारी होने के कारण अगर हम उसकी गति की बात करें, प्रवाह की गति की बात करें, तो वह पहले की तुलना में काफी धीमी हो जाती है, जिसके कारण जो पॉल्यूटेंट्स हैं वह दिल्ली के ऊपरी वायुमंडल में फंसी रहती है। उसके अलावा उत्तर पश्चिम भारत में पराली को जलाने की जो घटना है वह अब देखी जा रही है। तो इस स्थिति को देखते हुए दिल्ली सरकार ने वायु प्रदूषण के विरुद्ध अभियान को प्रारंभ किया, जिसके अंतर्गत देखें पूसा रिसर्च इंस्टीट्यूट की निगरानी में घोल तैयार किया जा रहा है। यह जो घोल है वह जो पराली है उसके डंडलों पर डाला जाएगा, जिससे वह खेत में ही वह गल जाएगा और फिर वह खाद के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। उसके अलावा एंटी डस्ट कैंपेन को चलाया जाएगा ताकि धूल जो उड़ती है उसे रोका जा सके और एंटी स्मॉग गन भी लगाए जाएंगे। फिर तेरह सर्वाधिक जो तेरह सर्वाधिक प्रदूषित स्थान की पहचान की गई है और उससे संबंधित अलग-अलग योजनाएं बनाई जाएंगी। प्रदूषण शिकायत के लिए ग्रीन दिल्ली ऐप को लॉन्च किया जाएगा और ट्री प्लांटेशन पॉलिसी को भी प्रारंभ किया जाएगा, जिसके अंतर्गत अगर कोई एजेंसी पेड़ों को काटती है तो 80% जो पेड़ है उसे नई जगह पर ट्रांसप्लांट कराया जाएगा। और यह जो नीति है कि एक पेड़ के बदले 10 पौधों को लगाने की, वह भी जारी रहेगी। उसके साथ-साथ दिल्ली के जो आसपास 300 किलोमीटर का दायरा है, वहां पर जो 11 पावर प्लांट है उसके प्रदूषण को रोकने की भी जो योजना है वह इस अभियान में शामिल है। यहां यह बात उल्लेखनीय है कि सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था कि दिसंबर 2019 तक इन प्लांट से प्रदूषण बंद हो जाना चाहिए, लेकिन अभी तक उस आदेश का पालन नहीं हुआ है। अब अगर हम अन्य प्रयासों की बात करें तो उसमें environment pollution prevention and control authority ने पंजाब और हरियाणा को यह बात कही थी कि पराली पर में जो आग लगाई जाती है उस पर आप नियंत्रण पाएं। अगर हम environment pollution prevention and control authority की बात करें तो यह सर्वोच्च न्यायालय द्वारा एक समर्थित इकाई है जिसका उद्देश्य है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में पर्यावरण को की रक्षा करना और उसकी गुणवत्ता में वृद्धि करना है। उसके अलावा पर्यावरण प्रदूषण को भी नियंत्रित करना है। और यह जो environment pollution prevention and control authority है उसे पर्यावरण संरक्षण कानून 1986 के अंतर्गत अधिसूचित किया गया है।
वहीं अन्य प्रयासों में अगर हम केंद्र सरकार की प्रयास की बात करें तो केंद्र सरकार ने एयरशेड मैनेजमेंट की बात कही है। अब हम देखते हैं कि एयरशेड है क्या। अगर एयरशेड की बात करें तो यह एक भौगोलिक क्षेत्र होता है जहां स्थानीय स्थलाकृति और मौसम के कारण जो प्रदूषक है उन प्रदूषकों का फैलाव सीमित होता है। वहीं अगर हम एयरशेड मैनेजमेंट की बात करें तो देखें इसके अंतर्गत विभिन्न हितधारकों मतलब स्टेक होल्डर्स जैसे सरकार, आम लोग और उद्योगों के मध्य वायु गुणवत्ता के उचित प्रबंधन के लिए सामूहिक कार्य किया जाता है। तो ये दोनों अन्य प्रयास के अंतर्गत शामिल हैं। वहीं आगे संपादकीय में यह बात कही गई है कि दिल्ली सरकार ने यह जो कदम उठाया है यह कदम अत्यंत आवश्यक था, क्योंकि University of Chicago's air quality life index के अनुसार अगर प्रदूषण का स्तर कम होता है, उसमें गिरावट होती है और यह अगर गिरकर डब्ल्यू एच ओ के स्तर और मानक तक पहुंचता है तो जीवन प्रत्याशा में वृद्धि हो सकती है। कितने? 9.4 इयर्स की। वहीं यह प्रदूषण का स्तर अगर गिरता है और यह गिरकर अगर भारतीय मानक को प्राप्त करता है तो जीवन प्रत्याशा में वृद्धि हो सकती है। कितनी? 6.5 इयर्स की। और वर्तमान समय में कोविड 19 ने और चुनौती पेश कर दी है। वो कैसे? वह ऐसे क्योंकि लंबे समय से वायु प्रदूषण के संपर्क में रहने से एक व्यक्ति का लंग्स प्रभावित होता है और यह जो लंग्स प्रभावित हुआ है वह कमजोर हुआ है तो कोविड 19 संक्रमण से उसके मृत्यु का जोखिम बढ़ जाता है। वहीं दिल्ली वायु प्रदूषण के संदर्भ में आईआईटी कानपुर का अध्ययन सामने आया है और आईआईटी कानपुर का यह जो अध्ययन है उसके अनुसार वायु प्रदूषण का मुख्य जो कारण है दिल्ली में या मुख्य जो कारक है वह क्या है? वह है धूल और कार्बनिक घटक जैसे क्लोराइड, कार्सिनोजेनिक जैसे क्रोमियम, निकेल, आर्सेनिक, लीड और अन्य तत्व जैसे क्लोरीन, जिंक आदि। वहीं इस अध्ययन में यह बात भी कही जा रही है कि कुछ सुधारों को अपनाए जाने की आवश्यकता है। वो क्या? वो है जैसे ईंधन में तो जीवाश्म ईंधन पर पूर्ण रूप से रोक लगाना, इलेक्ट्रिक वाहन को प्रोत्साहित करना और हरित ईंधन और हरित तकनीक को प्रोत्साहित करना। अब यहां यह महत्वपूर्ण है कि वायु प्रदूषण अकेले दिल्ली की समस्या नहीं है, बल्कि दिल्ली के आसपास जो राज्य है यह जो वायु प्रदूषण है यह उनकी भी एक समस्या है और कुल मिलाकर वायु प्रदूषण एक राष्ट्रीय समस्या है। अतः राष्ट्रीय स्तर पर वायु प्रदूषण को कम करने के लिए उसको मिलकर उसके समाधान खोजने का प्रयास किया जाना चाहिए। तो इस संपादकीय से संबंधित वीडियो में हमने आज तीन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा की है। अब एक नजर डालते हैं आज के प्रश्न पर। प्रश्न है कि सिरोसिस से निम्न में से कौन सा अंग प्रभावित होता है?
ऑप्शन है ऑप्शन ए लीवर यकृत, बी लंग्स फेफड़ा, सी हृदय और डी छोटी आंत। कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस संपादकीय को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.